तो गाइस हमारा अगला Interview Question है, in what scenario would you prefer decision tree over a random forest? ठीक है, बहुत ही लॉजिकल क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आपका प्रैक्टिकल साइड कितना क्लियर है ये चेक करने के लिए पूछा जा सकता है। Let's try and answer this question. So for starters आपको दोनों एल्गोरिदम्स के बारे में तो पता होना ही चाहिए और इतना तो आपको बिल्कुल पता होना चाहिए कि जब आप मल्टीपल decision trees को कंबाइन करते हो तो आपको एक random forest मिलता है। ठीक है, और शायद ये भी आपको ऑलरेडी पता होगा कि जनरली स्पीकिंग अगर आप परफॉर्मेंस का बात करो तो परफॉर्मेंस random forest का हमेशा ज्यादातर डेटा सेट्स में, in fact hundred percent times in my personal experience would be greater than और बेटर देन decision trees. तो इंटरव्यूअर ये सवाल पूछ सकता है कि अगर हमेशा ही random forest आउट परफॉर्म कर सकता है, करता है decision trees को, तो फिर decision trees को कभी यूज करने की जरूरत ही क्यों है, डायरेक्टली random forest क्यों ना यूज कर ले। तो यहाँ पे आपको कुछ सिनेरियोज बताने हैं जहाँ पे decision tree ज्यादा यूजफुल रहेगा random forest से। ठीक है, सो मेरे पास तीन एग्जाम्पल्स हैं, तीन, अ, सिनेरियोज हैं जहाँ पर आप यूज करोगे decision tree. First is explainability. So explainability का मतलब ये है कि हमेशा आपको सिर्फ रिजल्ट से मतलब नहीं होता है, कभी-कभी आपको जस्टिफाई भी करना पड़ता है कि आपका रिजल्ट ऐसा क्यों आया। और इस जगह पर decision tree random forest से अच्छा होता है, क्योंकि जब आप decision tree के थ्रू किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हो तो आपको एक प्रॉपर ट्री लाइक स्ट्रक्चर मिलता है, जिसको अगर आप ट्रेस बैक करते हो तो फिर आपको समझ में आता है कि ये मॉडल इस तरीके से काम क्यों कर रहा है। इसको आप क्लियरली प्लॉट कर सकते हो, देख सकते हो, किसी को प्रेजेंट कर सकते हो। तो जो इंटरप्रेटेबिलिटी है या फिर जो एक्सप्लेनेबिलिटी है वो decision tree का random forest से ज्यादा अच्छा है। तो कई सिनेरियोज में क्या होगा कि आपके जो स्टेक होल्डर्स होंगे, आपका क्लाइंट हुआ, आपका मैनेजर हुआ, उसको एक्यूरेसी से ज्यादा इस बात का फर्क पड़ेगा कि मॉडल इस तरीके से काम क्यों कर रहा है। एक एग्जाम्पल है कि आपने, अ, बेस्ड ऑन सम एक्टिविटी किसी यूजर को, अ, बैन कर दिया प्लेटफॉर्म के ऊपर। अब ऑब्वियसली वो जानना चाहेगा कि मुझे क्यों बैन किया गया, तो वो आपको random forest नहीं बता पाएगा, वहाँ पे आपको decision tree ज्यादा हेल्प करेंगे। तो जब भी एक्यूरेसी से ज्यादा मैटर करता है एक्सप्लेनेबिलिटी, वहाँ पे आप decision tree को यूज कर सकते हो। Second reason is computation power.
सो, आपको भी पता है कि random forest is a group of decision trees. तो अगर आप एक बहुत लार्ज डेटा सेट के ऊपर काम कर रहे हो बट आपके पास कंप्यूटेशन पावर इनफ नहीं है, तो आपका training would be very slow when you are using random forest. But अगर आप decision tree use करोगे तो आपका ट्रेनिंग टाइम रिड्यूस हो जाएगा। तो ये भी एक रीजन हो सकता है कि आपके पास कंप्यूटेशन पावर की कमी है, तो फिर आप decision tree को प्रेफर कर सकते हो over random forest. Third is, ये बहुत ही प्रैक्टिकल सा एक रीजन है कि जब आपको पता है कि आपके डेटा में कुछ फीचर्स बहुत यूजफुल हैं और आप चाहते हो कि उन फीचर्स को यूज करके मॉडल बने। अगर आपने random forest पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि random forest क्या करता है कि रैंडमली फीचर्स को सेलेक्ट करता है। तो हो सकता है कि फीचर वन बहुत इंपॉर्टेंट था बट random forest ने उसको स्किप कर दिया और मॉडल को F2, F3 और F4 के ऊपर बनाया। तो F1 स्किप हो जाने की वजह से आपका एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर जो बहुत काम आ सकता था वो चला गया। ठीक है, तो अगर आप बहुत श्योर हो कि there are certain features in my data जो मुझे चाहिए ही हैं, तो फिर आप decision tree use करते हो। ऑल्दो ये रीजन उतना स्ट्रॉन्ग रीजन नहीं है, ज्यादातर आप पहले दो रीजंस की वजह से decision tree को प्रेफर करोगे, बट हाँ कुछ सिनेरियोज में थर्ड रीजन की वजह से भी हो सकता है आप decision tree को प्रेफर करो। ठीक है, सो आई होप आपको आपका आंसर मिल गया।